नमस्कार दोस्तों, Charchapur The Filmy Adda में आप सभी के एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे फिल्म DRE7MS movie के बारे में, जिसे इसी साल रिलीज किया गया है। ये एक फैंटेसी ड्रामा जॉनर वाली मूवी है जिसके राइटर एंड डायरेक्टर है Anurag Jha. तो आज हम रिव्यू करेंगे इस फिल्म को और जानेंगे क्या फिल्म आपके लिए देखने लायक है या नहीं। तो बने रहे वीडियो के अंत तक, चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो वीडियो के एंड तक देखिए, पसंद है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ये कहानी है सांझ की। सांझ और उसके बड़े भाई एलेक्स एक आर्किटेक्चर कंपनी के ओनर रहते हैं। उनका बिजनेस काफी अच्छा चल रहा होता है। एक दिन उनकी एक कलीग बुलबुल की एक एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है एंड उसके बाद से सांझ के लाइफ में सब कुछ उथल पुथल मच जाता है। सांझ अपने ड्रीम्स में एक मिस्टीरियस लड़की को देखने लगता है जो उसे 7 स्टेजेस ऑफ ग्रीफ से रूबरू करवाती है। तो अब आगे क्या होता है, क्या ये सब सिर्फ ड्रीम्स रहते हैं या असलियत कुछ और ही है? क्या रहती है कि पूरी कहानी ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। फिल्म कहाँ देखनी है तो ये फिल्म इंटरनेट पे अवेलेबल है, आप इसे इजीली सर्च करके देख सकते हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट एंड स्टोरी टेलिंग काफी यूनिक है। ऐसे टॉपिक के ऊपर बहुत ही रेयर फिल्में बनते हैं। फिल्म में हमें 7 स्टेजेस ऑफ ग्रीफ के बारे में बताया जाता है एंड उस चीज को काफी अच्छे से एक्सप्लेन भी किया गया है, जो अच्छा लगा देख के। फिल्म में हमें क्लोन ब्रेन के बारे में भी बताया गया है, लेकिन उस चीज को अच्छे से डिस्क्राइब नहीं किया गया, जो शायद इसका एक ड्रॉबैक हो सकता है। फिल्म का स्क्रीन प्ले टोटली एंगेजिंग रहता है, शुरू से ही हमारा इंटरेस्ट बना हुआ रहता है। सिनेमाटोग्राफी डिसेंट है एंड इसका बैकग्राउंड म्यूजिक भी अच्छा है। फिल्म के डायलॉग्स नैरेटिव रहते हैं, डायलॉग्स में कुछ लाइंस तो बार बार सुनने को दिल करता है। फिल्म में 2-3 गाने भी डाले गए हैं, इसकी लिरिक्स एंड धुन अच्छी लगती है सुन के। इस फिल्म में लीड रोल में है Anurag Jha, भुवन सिंह पटेल, सुस्मिता दे, यश कृष्णवी, तुषार पांडे, हेमा वैष्णवी आदि आदि जैसे कलाकार। पूरे फिल्म में Anurag Jha यानी सांझ की परफॉर्मेंस स्टैंड आउट करती है। भुवन सिंह पटेल ने सांझ के बड़े भाई यानी एलेक्स का रोल निभाया है एंड इनका परफॉर्मेंस भी डिसेंट रहता है। बाकी एक्टर की बात करें तो सभी की परफॉर्मेंस टॉप नॉच रहती है। कैरेक्टर्स को और अच्छे से डेवलप करना चाहिए था, जो शायद इसका एक ड्रॉबैक हो सकता है। फिल्म के एडिटर ने फिल्म को 1 घंटा 23 मिनट तक रखा है, जो एक पल के लिए भी लेंदी फील नहीं होता। फिल्म के एक्स फैक्टर साबित होता है इसका क्लाइमैक्स, जो टोटली सरप्राइजिंग है एंड क्लाइमैक्स में आके पूरी कहानी ही पलट जाती है। ये फिल्म कामयाब होती है अपना मैसेज ऑडियंस तक पहुंचाने में। इन शॉर्ट ये एक वेल मेड मूवी है, आप इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिए, उम्मीद आपको पसंद आएगा। मैं इस फिल्म को रेट करता हूँ 8.7 आउट ऑफ 10 स्टार्स। पैंडेगनिस की बात करते हैं, टोटली फैमिली फ्रेंडली है। अगर आपने इसे पहले देखा है तो आपको ओपिनियन क्या है हमारे साथ कमेंट में शेयर करना, नहीं देखा तो आप इसे देख ले। बाकी वीडियो को पसंद है बिल्कुल लाइक करना, कमेंट करना, इस पर शेयर करें इसे अपने उन दोस्तों के साथ जिन्हें फिल्में देखना पसंद हो। और हाँ, जाते चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे कंटेंट देखने के लिए।